नवस्कार दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं फिश्णु पुराण क्यों को चनोकी बात होगी जो हमारे सामाजिक जीवन के लिए अतिमात तो पोड़ हैं तो क्या है वतत्त चलिए जानते हैं दोस्तों मानने ता कि घर आया मैमान भगवान के समान होता है और उससे उसकी सिख्षा वो कभी नहीं पूछना चाहिए दूसरा मैमान से उसकी गोत्र या जाती नहीं पूछने चाहिए इससे वो अपने जाती या गोत्र बताने में असायज महसूस करता है धर आये मैमान से उसकी कमाई भी कभी नहीं पूछने जाएए चौता विश्णु पुरान में मुख की रूप से भगवान श्रीकिष्ण के चरित्र का निर्माल का वर्णन किया गया है तो दोस्तों वीडियो आप सुभी को कैसा लगा कमेंट सिक्सेन में जरूर बताएं और इसे इंटेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद रादे रादे जैस्री किष्णा